विषय गणित, कक्षा सात, इकाई बारह, क्षेत्रमिति। प्रकरण है घन और घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ। इस प्रकरण के शिक्षण संबंधी परिणाम इस प्रकार हैं। पहला, बच्चे घन और घनाभ वाली वस्तुओं को पहचान लेते हैं। दूसरा, बच्चे घन और घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कर लेते हैं। बच्चे घन और घनाभ में अंतर बता पाते हैं। बच्चों, इन वस्तुओं को गौर से देखिए। ज़्यादातर वस्तुएँ इसमें एक आकार की हैं। क्या आप पहचान सकते हैं कि कौन-कौन सी वस्तुएँ एक आकार की हैं? कुछ वस्तुएँ यहाँ से गायब हो गई हैं। अब जो वस्तुएँ शेष बची हैं वो एक जैसे आकार वाली हैं। इन्हें ही घनाभ कहा जाता है। तो बच्चों, देखा आपने, एक घनाभ में कुल फलक छह होती हैं, कुल शीर्ष आठ और कुल कोरें बारह होती हैं। ये भी आपने ध्यान दिया होगा कि इसकी सभी फलकें आयताकार होती हैं। चूँकि घनाभ में तीन आयाम होते हैं, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, इसलिए घनाभ को त्रिआयामी आकृति कहा जाता है। इस वीडियो में हम लोगों ने देखा कि घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है और उसे कैसे ज्ञात करते हैं। अगर यहाँ लंबाई को L से, चौड़ाई को B से और ऊंचाई को H से लिखा जाए तो इसका संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र होता है टू गुना L B plus B H plus L H. संपूर्ण पृष्ठ का मात्रक वर्ग मीटर या वर्ग सेंटीमीटर या वर्ग इकाई होता है। आइए इस सूत्र पर आधारित एक अभ्यास प्रश्न करते हैं। एक कक्षा कक्ष की लंबाई 12 मीटर, चौड़ाई 9 मीटर और ऊंचाई 6 मीटर है। कक्षा कक्ष का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात करें। यहाँ लंबाई L बराबर 12, चौड़ाई B बराबर 9 और ऊंचाई H बराबर 6 है। संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र हमें ज्ञात है दो ब्रैकेट में L B plus B H plus L H. बच्चों, L, B और H के मान इसमें रख देते हैं, हमें प्राप्त होता है चार सौ अड़सठ। अतः कक्षा कक्ष के संपूर्ण पृष्ठ चार सौ अड़सठ वर्ग मीटर है।
यहाँ जो आकृति दिख रही है वो भी कुछ घनाभ जैसी ही है, लेकिन यहाँ पर हर तरफ से ये बराबर देखी जा सकती है। तो बच्चों, घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई बराबर होने पर वह घन बन जाता है। लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सभी बराबर होती हैं, अतः प्रत्येक फलक एक वर्ग होती है। मान लें अगर इस घन की एक भुजा की लंबाई ए है तो इसका एक फलक का क्षेत्रफल क्या होगा? चूंकि क्षेत्रफल फलक का निकालना है और फलक वर्गाकार है, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, तो एक फलक का क्षेत्रफल हो जाएगा ए स्क्वायर। चूंकि इस घन में छह फलकें हैं तो छह फलक का हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर, अतः घन का संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र प्राप्त हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर। आइए एक अभ्यास प्रश्न करते हैं। एक घन की कोर यानी भुजा पाँच सेंटीमीटर है, तो घन का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात करें। यहाँ घन की भुजा ए बराबर पाँच सेंटीमीटर, तो घन का संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र क्या है? सिक्स ए स्क्वायर। बच्चों, भुजा ए का मान पाँच सेंटीमीटर इस सूत्र में रख दें, हमें जवाब प्राप्त होगा 150 वर्ग सेंटीमीटर। अतः घन का संपूर्ण पृष्ठ 150 वर्ग सेंटीमीटर है। इन दो सूत्रों पर आधारित दो सवाल आप लोगों के लिए है। पहला प्रश्न, एक घनाभ की लंबाई 50 मीटर, चौड़ाई 40 मीटर और ऊंचाई 30 मीटर है। घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात करें। दूसरा प्रश्न है, एक घन की प्रत्येक कोर भुजा 4 सेंटीमीटर है, तो घन का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात करें। बच्चों, इसे आपको स्वयं लगाना है। आपकी सुविधा के लिए नीचे इसमें सही उत्तर भी दिया हुआ है।